नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 1932 खतियान लागू करने के लिए 11 नवंबर को विधानसभा का विशेष सत्र। झारखंड में 1932 के खतियान के आधार पर लोगों की नागरिकता तय करने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 11 नवंबर 2022 को झारखंड विधानसभा का विशेष सत्र आयोजित करने की घोषणा कर दी है। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। ईडी के समन के बाद हेमंत सोरेन सरकार अपने एजेंडों को लागू करने के लिए सक्रिय हो गई है। बताया गया है कि 10 नवंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पहले कैबिनेट की बैठक करेंगे। इसके बाद 11 नवंबर को झारखंड विधानसभा में स्थानीयता नीति पास कराया जाएगा। जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का कार्यक्रम जारी किया गया है। इसके अनुसार वह 15 नवंबर 2022 तक विभिन्न सरकारी कार्यालयों में शिरकत करेंगे। इसके लिए मुख्यमंत्री सचिवालय ने मुख्यमंत्री के आगामी कार्यक्रमों की सूची जारी की है। मुख्यमंत्री 3 नवंबर को छत्तीसगढ़ के रायपुर में आयोजित आदिवासी नृत्य समारोह में उपस्थित होकर आदिवासी परंपराओं को प्रोत्साहित करेंगे। मालूम हो कि इसी दिन ईडी ने उन्हें पूछताछ के लिए भी कार्यालय में बुलाया है। अब देखना यह होगा कि मुख्यमंत्री ईडी के कार्यालय जाते हैं या रायपुर जाते हैं। झारखंड में एक बार फिर मौसम बदल रहा है। आसमान में बादल छा रहे हैं। इससे सर्दी बढ़ने के आसार बढ़ गए हैं। बादल छटने के बाद पश्चिम की ओर आने वाली हवा और सर्द होगी। इससे तापमान के और नीचे गिरने की संभावना है। राज्य में अक्टूबर के मध्य तक बारिश हुई है। इससे सतह में नमी मौजूदगी बनी हुई है। सुबह के दौरान धुंध कायम है, जबकि पिछले वर्ष इस दौरान धुंध का प्रकोप नहीं था। यही कारण है कि पिछले वर्षों की तुलना में तापमान में गिरावट आई है। इससे इस बार ज़्यादा सर्दी पड़ने के आसार बढ़ गए हैं। बता दें, पिछले तीन वर्षों की तुलना में इस बार राजधानी समेत अन्य जिलों के तापमान में कमी आई है। झारखंड में आठवीं की विशेष परीक्षा उन्नीस को अड़तालीस हजार होंगे शामिल। झारखंड में आठवीं बोर्ड में पास नहीं कर सके छात्र छात्राओं के लिए उन्नीस नवंबर को विशेष परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। इस परीक्षा में अड़तालीस हजार छः सौ ग्यारह परीक्षार्थी शामिल होंगे। यह परीक्षा ओएमआर सीट पर दो पालियों में होगी। इसके लिए झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया है। आठवीं बोर्ड परीक्षा 2022 का रिजल्ट 27 अगस्त को जारी किया गया था। आठवीं की परीक्षा का रिजल्ट नब्बे प्रतिशत रहा था। परीक्षा में पाँच लाख दो हज़ार सात सौ संतावन विद्यार्थी शामिल हुए थे, जबकि चार लाख चौवन हज़ार एक सौ छियालीस छात्र छात्राएं पास हुए थे। आठवीं बोर्ड की विशेष परीक्षा के पहली पाली में हिंदी, अंग्रेजी व अतिरिक्त विषय की परीक्षा होगी। ईडी समन पर हाजिर नहीं होंगे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। झारखंड में अवैध खनन से जुड़े मामले में cm Hemant सोरेन की ईडी समन मिला है। ईडी ने सीएम को 3 नवंबर को पूछताछ के लिए बुलाया है, लेकिन 3 नवंबर को वह ईडी के समक्ष हाजिर नहीं होंगे। जानकारी के अनुसार सीएम मामले को लेकर कोर्ट का रुख करेंगे।
बता दें, ईडी ने मुख्यमंत्री को गुरुवार को दिन के साढ़े ग्यारह बजे हाजिर होने का समन भेजा है। सोमवार रात को सीएम हाउस में ईडी ने समन रिसीव कराया था। मुख्यमंत्री सचिवालय ने सीएम के बारे में आधिकारिक तौर पर जानकारी दी है कि 3 नवंबर को सीएम छत्तीसगढ़ के रायपुर में आदिवासी नृत्य महोत्सव में शामिल होंगे। ऐसे में ईडी के रांची जोनल ऑफिस में उपस्थित को लेकर संशय है। हालांकि ईडी के अधिकारियों के मुताबिक सीएम की तरफ से एजेंसी को कोई पत्राचार नहीं किया गया है। Ranchi में 21 दिन की नवजात बच्ची के पेट से निकाले गए 8 भ्रूण। Ranchi के एक निजी अस्पताल में 21 दिन की नवजात बच्ची के पेट से 8 भ्रूण निकाले गए हैं। नवजात बच्ची का जन्म 10 अक्टूबर 2022 को रामगढ़ में हुआ और पेट में दर्द की शिकायत पर Ranchi के निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां मुख्यमंत्री आयुष्मान भारत योजना के तहत उसका ऑपरेशन बीते 1 नवंबर को किया गया। इस दौरान बच्ची के आहार नली ट्यूमर से जुड़े 8 भ्रूण निकाले गए हैं। बता दें, नवजात बच्ची की तबीयत खराब होने पर उसे रामगढ़ के अस्पताल में भर्ती कराया गया तो नवजात का सीटी स्कैन किया गया। सीटी स्कैन की रिपोर्ट देखने के बाद डॉक्टरों को लगा कि उसके पेट में ट्यूमर है। प्रख्यात शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर राजेश कुमार ने कहा है कि सीटी स्कैन के दौरान पता चला कि बच्ची के पेट में ट्यूमर है, लेकिन जब ऑपरेशन हुआ तो उसके पेट के अंदर से 8 अविकसित भ्रूण निकाले गए। उन्होंने कहा है कि संभवतः यह दुनिया का पहला मामला होगा। Jharkhand में 8,35,000 रजिस्टर्ड परिवारों को मिले आवास, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने केंद्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती मंत्री गिरिराज सिंह को पत्र लिखकर प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना अंतर्गत आवास प्लस रजिस्टर्ड परिवारों को आवास उपलब्ध कराने का आग्रह किया है। पत्र के माध्यम से उन्होंने राज्य के रजिस्टर्ड 8,35,000 से अधिक परिवारों को आवास प्लस के अंतर्गत आवास उपलब्ध कराने का आग्रह किया। मुख्यमंत्री के पत्र के माध्यम से कहा गया है कि आवास प्लस अंतर्गत झारखंड के लिए सूचीबद्ध 10,35,895 परिवारों में से वित्तीय वर्ष 21-22 में मात्र 4,03,504 इकाई का भौतिक लक्ष्य दिया गया था। अभी भी 6,32,391 योग्य परिवारों को आवास का लाभ नहीं मिल सका। ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा भी आवास प्लस में रजिस्टर्ड परिवारों में से 2,03,061 परिवारों को सूची से हटाया गया है। cm Hemant से पूछताछ के लिए दिल्ली से Ranchi पहुंचे ईडी के संयुक्त निदेशक। करीब 1000 करोड़ के अवैध खनन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान कर रही ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन कर 3 नवंबर को कार्यालय में उपस्थित रहने को कहा है। उनसे पूछताछ के लिए दिल्ली से खासतौर पर ईडी के संयुक्त निदेशक कपिल राज बुधवार को Ranchi पहुंचे। ईडी ने विशेष संदेशवाहक के जरिए मुख्यमंत्री को समन भेजा है। संभावना है कि मुख्यमंत्री ईडी के समन के विरुद्ध कोर्ट जा सकते हैं। विधि विशेषज्ञों की सलाह लेने के बाद वे इस संदर्भ में निर्णय लेंगे।
पूजा सिंघल की हिरासत अवधि बढ़ी, पंकज मिश्रा पर आरोप गठित होगा। अवैध खनन एवं टेंडर मैनेज कर एक हजार करोड़ रुपए से अधिक का मनी लॉन्ड्रिंग करने के आरोपित मुख्यमंत्री के बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा, प्रेम प्रकाश और बच्चू यादव पर आरोप गठित किया जाएगा। इसके लिए ईडी की विशेष अदालत ने पाँच नवंबर की तिथि निर्धारित की है। इससे पहले ईडी ने तीनों के खिलाफ जाँच पूरी करते हुए 16 सितंबर को चार्जशीट दाखिल कर दी है। इसके बाद से तीनों की मुश्किलें बढ़ गई है। बता दें, तीनों की ओर से याचिका दाखिल कर जमानत देने की गुहार भी लगाई गई है। वहीं मनी लॉन्ड्रिंग की आरोपित निलंबित आईएएस पूजा सिंघल, सीए सुमन कुमार और बर्खास्त कनीय अभियंता राम विनोद प्रसाद सिन्हा को ईडी कोर्ट में पेश किया गया। इसके बाद अदालत ने उनकी हिरासत की अवधि बढ़ा दी है। cm Hemant साहेबगंज पहुंचकर 104 करोड़ इक्यासी लाख की योजनाओं का किया शिलान्यास। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल होने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन साहेबगंज पहुँचे, जहाँ पुलिस लाइन मैदान में बृहद कार्यक्रम का आयोजन किया गया। साहेबगंज पहुँचते ही गार्ड ऑफ ऑनर के साथ उनका स्वागत किया गया। वहीं कस्तूरबा आवासीय विद्यालय की छात्राएँ बैंड के साथ स्वागत किया। सीएम सहित अन्य का स्वागत डीसी रामनिवास यादव ने पारंपरिक टोपी पहनकर व पौधा देकर किया। कार्यक्रम में cm Hemant सोरेन के साथ मंत्री सत्यानंद भोक्ता भी मौजूद थे। गढ़वा में तेजी से हो रहा नदियों का अतिक्रमण। गढ़वा के डंडई में तेजी से नदियों का अतिक्रमण हो रहा है। बता दें, डंडई मुख्यालय सहित आसपास की नदियों पर इन दिनों लोगों ने तेजी से अतिक्रमण करना शुरू कर दिया है। इन नदियों से जलापूर्ति व फसलों की सिंचाई होती है। इसके अलावा नदी का कटाव कर लोग पानी का रास्ता भी मोड़ रहे हैं। प्रखंड की उरिया, दानरो, चहेलिया व खरदाहा नदी के जमीन पर कब्जा किया जा रहा है। वह नदी जो पहले 100 फीट चौड़ाई में बहती थी, वह अब अतिक्रमण की वजह से सिमट कर 10 फीट चौड़ी रह गई है। ईडी के बुलावा पर बोले cm Hemant, हम घबराते नहीं। खनन मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को प्रवर्तन निदेशालय द्वारा समन भेजे जाने पर cm Hemant ने कहा है कि हमें ईडी ने बुलाया है, लेकिन हम घबराते नहीं हैं। यह विपक्ष के अनुरोध पर ईडी की कार्रवाई चल रही है। जब राजनीतिक रूप से ये नहीं हो सके तो संवैधानिक हथियार से परेशान करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा है कि साजिशकर्ता को राज्य की जनता जवाब देगी। cm Hemant सोरेन ने साहेबगंज में आयोजित Sarkar aapke dwar karykram में लोगों को संबोधित करते हुए कहा। इस मौके पर सीएम ने 104 करोड़ इक्यासी लाख की योजनाओं का शिलान्यास एवं उद्घाटन किया। संथाली लिटरेचर फेस्टिवल में देश विदेश के संथाली साहित्यकारों का जुटान। dumka के स्टेट लाइब्रेरी में Rev PO Bonding memorial Santhali literature festival का आयोजन हुआ। इस फेस्टिवल में देश विदेश के विभिन्न हिस्सों में रहने वाले संथाली समाज तथा साहित्य से जुड़े लोगों ने भाग लिया। साथ ही संथाली भाषा के उत्थान में पीओ बोर्डिंग के योगदान के संबंध में अपने विचारों को रखा।
पहाड़ियों की तलहटी तक पहुँच रहे अधिकारी, योजनाओं से कराया अवगत। सरायकेला खरसावां जिला मुख्यालय से करीब पैंसठ किलोमीटर दूर कुचाई प्रखंड के अंतिम सीमा पर स्थित रोला हातू पंचायत के जोबरो गाँव में बुधवार को आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन हुआ। इस कार्यक्रम के दौरान विभिन्न योजनाओं के लिए 705 लोगों ने आवेदन किया। इसमें दो आवेदनों का निपटारा हुआ। साथ ही सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के तहत अठहत्तर, सरोजन पेंशन योजना के तहत तीस, वहीं ग्रीन राशन कार्ड के तहत दस, नया राशन कार्ड एक, मनरेगा जॉब कार्ड अठारह और दो किसानों के बीच केसीसी ऋण का वितरण किया गया। खूंटी में कब्र पर्व पर अपने मृत परिजनों को याद किए विश्वासी। खूंटी में रोमन कैथोलिक के विश्वासियों ने बुधवार को मृतकों के स्मरण पर्व मनाया। इस अवसर पर विश्वासियों ने अपने मृत परिजनों को याद किया। उनके कब्र में जाकर मोमबत्ती, अगरबत्ती जलाया और फूल माला से सजाया। उन्हें याद किया गया और उनकी मुक्ति के लिए प्रार्थना किया। इस अवसर पर आरसी महागिरजाघर में सुबह साढ़े पाँच बजे फादर आइजैक खलखो और साढ़े सात बजे फादर बिसु बेजामिन ने पूजा विधि सम्मत किया। इसके बाद दोपहर के बाद तीन बजे बिशप विनय कंडुलना के अगुवाई में आरसी महागिरजाघर में मिसा किया गया। इसके बाद बिशप ने कब्र में जाकर आशीष दिया। धनबाद में आपकी योजना आपकी सरकार का डीसी ने किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली वर्तमान झारखंड सरकार ने अपने तीन साल पूरे कर लिए हैं। इसको लेकर पूरे प्रदेश में सरकारी योजनाओं का लाभ देने के लिए सरकार द्वारा विभिन्न पंचायतों में शिविर लगाया जा रहा है, जिसे आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम का नाम दिया गया। यह कार्यक्रम दो चरणों में आयोजित किया जा रहा है, जिसके पहले चरण की समाप्ति पिछले महीने के बाईस तारीख को हुई थी। बता दें, दिवाली और छठ पूजा को लेकर कार्यक्रम को स्थगित कर दिया गया था। वहीं बुधवार से इसके दूसरे चरण की शुरुआत की जा रही है। जिले में इसकी शुरुआत बलियापुर प्रखंड के डोलावर पंचायत से उपायुक्त संदीप सिन्हा ने किया है। धनबाद के लोगों को दिल्ली के तर्ज पर मिलेगा सुविधा। झारखंड के सुदूरवर्ती इलाकों में चिकित्सा सुविधा विकसित करने को लेकर राज्य सरकार अब छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री हॉट बाजार क्लिनिक और दिल्ली में मोहल्ला क्लिनिक के तर्ज पर चिकित्सा सुविधा मुहैया कराएगी। इसके लिए राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री हॉट बाजार क्लिनिक सेवा शुरू कर रही है। राज्य में क्लिनिक के लिए 50 नए चिकित्सा वाहन खरीदे जाएँगे। इस योजना पर 10 करोड़ रुपए स्वास्थ्य विभाग खर्च कर रहा है। धनबाद को भी राज्य सरकार की ओर से 40 लाख रुपए आवंटित किए गए हैं। एक चिकित्सा वाहन लगभग 20 लाख रुपए में खरीदे जाएँगे।
राज्य में स्वास्थ्य सुविधाओं की समीक्षा करने पाँच को आएगी केंद्रीय टीम। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की पंद्रहवीं कॉमन रिव्यू मिशन की समीक्षा के लिए इस साल झारखंड के दो जिलों देवघर एवं गढ़वा का चयन किया गया है। इन दोनों जिलों की समीक्षा के लिए एनएचएम की ओर से स्वास्थ्य मंत्रालय भारत सरकार की डॉक्टर जोया ए रिजवी के नेतृत्व में तेरह सदस्यीय टीम का गठन किया गया। झारखंड के लिए टीम का कार्यक्रम चार से ग्यारह नवंबर तक तय किया गया है। यह टीम पाँच नवंबर को झारखंड आएगी। इसके बाद छः से दस नवंबर तक गढ़वा एवं देवघर जिला में उपलब्ध स्वास्थ्य सुविधाओं का जायजा लेगी। टीम दोनों जिलों के सुदूरवर्ती क्षेत्रों में अवस्थित स्वास्थ्य केंद्रों से लेकर जिला अस्पताल एवं मेडिकल कॉलेजों का भी गहन निरीक्षण करेगी। sarna dharma code को लेकर दिल्ली में कार्यक्रम। sarna dharma code की मांग को लेकर 11 नवंबर को संविधान क्लब नई दिल्ली में प्रतिनिधि सम्मेलन होगा। 12 नवंबर को दिल्ली स्थित जंतर मंतर पर महाधरना का कार्यक्रम होगा। यह जानकारी बुधवार को रांची प्रेस क्लब में हुई बैठक में दी गई। बैठक का आयोजन राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान के अनुषंगी सामाजिक संगठनों ने संयुक्त रूप से किया। बैठक में भावी कार्यक्रमों की घोषणा भी की गई। दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में झारखंड के अलावा उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, असम सहित अन्य राज्यों के प्रतिनिधि भी भाग लेंगे। विपक्ष के अनुरोध पर ईडी ने बुलावा भेजा। cm Hemant मनी लॉन्ड्रिंग और अवैध खनन मामले में ईडी द्वारा समन जारी करके पूछताछ के लिए बुलाने पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। साहिबगंज में Sarkar aapke dwar karykram में अपने संबोधन के दौरान मुख्यमंत्री ने ईडी कार्रवाई को लेकर विपक्ष पर जमकर निशाना साधा। विपक्ष पर षड्यंत्र का आरोप लगाते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि विपक्ष के अनुरोध पर ईडी हमारे राज्य में कार्रवाई कर रही है। विपक्ष के ही अनुरोध पर मुझे बुलावा भेजा गया। cm Hemant ने कहा है कि दरअसल वे लोग दिखाना चाहते हैं कि ईडी कितनी ताकतवर है। ईडी सोनिया गांधी को बुला सकती है, राहुल गांधी को समन कर सकती है, तो एक मुख्यमंत्री को भी पूछताछ के लिए तलब कर सकती है। कोई बात नहीं, इसका जवाब भी हम लोग देंगे। सीएम आवास में यूपीए बैठक में 5 नवंबर को राज्य भर में प्रदर्शन का निर्णय। खनन मामले में पूछताछ के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी समन के बाद गरमाई राजनीति और वर्तमान राजनीति हालात पर चर्चा करने के लिए मुख्यमंत्री ने अपने आवास पर यूपीए की बैठक की। बैठक में यह फैसला लिया गया कि 5 नवंबर को सभी जिला मुख्यालय पर यूपीए का धरना प्रदर्शन होगा। बता दें, बैठक समाप्त होने के बाद सीएम आवास से बाहर निकले विधायक सुदिव्य कुमार सोनू ने कहा है कि 11 नवंबर को विधानसभा के विशेष सत्र में उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति और ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण का बिल पास कराएगी। उन्होंने यह भी कहा है कि 3 नवंबर को मुख्यमंत्री ईडी के समक्ष हाजिर नहीं होंगे, क्योंकि उनका पहले से ही छत्तीसगढ़ में कार्यक्रम तय है।
अवैध खनन में सीएम के खिलाफ पर्याप्त सबूत। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ ईडी द्वारा जारी किए गए समन के बाद घटनाक्रम तेजी से बदल रहे हैं। एक तरफ जहां मुख्यमंत्री ईडी के खिलाफ कोर्ट जाने की तैयारी में है, वहीं दूसरी तरफ ईडी का दावा है कि उनके पास सीएम के खिलाफ पर्याप्त सबूत है। ईडी सूत्रों का दावा है कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ अवैध खनन में संलिप्तता को लेकर साक्ष्य जुटाए गए हैं। इससे पहले ईडी ने कोर्ट में दिए प्रोसिक्यूशन कंप्लेन में रवि केजरीवाल के बयान में आए तथ्यों को सही पाने की बात कही थी। रवि केजरीवाल ने बयान दिया था कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के कहने पर संथाल परगना के अवैध पत्थर खनन और बालू तस्करी का पैसा पंकज मिश्रा के जरिए प्रेम प्रकाश को भेजा जाता था। इसके बाद यह पैसा इन्वेस्टमेंट के लिए अमित अग्रवाल को भेजा जाता था। देवघर डीसी मंजूनाथ को हटाने का निर्देश। चुनाव आयोग ने देवघर के उपायुक्त मंजूनाथ भयंत्री को हटाने का निर्देश दिया है। भारत निर्वाचन आयोग ने इस संबंध में आदेश जारी करते हुए राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को चिट्ठी भेजी है। जानकारी के मुताबिक देवघर जिला में वोटर लिस्ट के डिवीजन में वर्तमान उपायुक्त मंजूनाथ भयंत्री की भूमिका को लेकर शिकायत की गई थी, जिसके मद्देनजर भारत निर्वाचन आयोग ने यह निर्देश दिया है। गौरतलब है कि इससे पहले भी मधुपुर विधानसभा उपचुनाव के दौरान देवघर डीसी पर कार्रवाई करते हुए चुनाव के दौरान हटा दिया गया था। सिमडेगा में नाबालिग की मौत के विरोध में बंद रहा बानो। सिमडेगा के बानो क्षेत्र में नाबालिग के साथ दुष्कर्म के बाद हत्या का मामला तूल पकड़ लिया है। नाबालिग की हत्या के विरोध में बुधवार को बानो बंद रहा। बंद के कारण सड़कों पर सन्नाटा पसरा रहा। वहीं पुलिस ने इस मामले के आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। इधर तोरपा विधायक कोचे मुंडा एवं हिंदू जागरण मंच के पदाधिकारी एवं सदस्य मृतक के परिवार वालों से मिलकर मामले की जानकारी लेते हुए शोक संवेदना प्रकट किया। बता दें, विधायक कोचे मुंडा ने मृतक के परिजनों को हर संभव मदद करने का आश्वासन भी दिया है। उन्होंने कहा है कि न्याय दिलाने तक विरोध जारी रहेगा। मृतक के परिवार वालों को सुरक्षा व्यवस्था उपलब्ध कराने के लिए प्रशासन से कहा जाएगा। गुमला में मंदबुद्धि बच्ची से दुष्कर्म, ग्रामीणों ने तोड़ा पैर। गुमला जिला के सिसई प्रखंड में मानसिक रूप से कमजोर तेरह वर्षीय नाबालिग आदिवासी लड़की के साथ बाघनी गांव निवासी हुसैन अंसारी तेईस वर्षीय ने दुष्कर्म किया है। घटना की जानकारी मिलने पर ग्रामीणों ने आरोपी को खदेड़ कर पकड़ा। भागने के दौरान आरोपी के गिरने से उसका एक पैर टूट गया। वहीं नाराज ग्रामीणों ने आरोपी की जमकर पिटाई भी किया। इसके बाद आरोपी को पुलिस के हवाले कर दिया गया। घायल आरोपी को सदर अस्पताल गुमला में पुलिस कस्टडी में रखकर इलाज किया जा रहा है। वहीं नाबालिग पीड़िता का बुधवार को मेडिकल कराया गया। पीड़िता की मां ने आरोपी हुसैन अंसारी के खिलाफ दुष्कर्म का केस दर्ज कराकर कार्रवाई की मांग की है।
देवघर के सरकारी स्कूलों का पैसा खाते में पड़ा रहा। राज्य सरकार की विद्यालय किट योजना के तहत सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले पहली से आठवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों को पाठ्य सामग्री तय समय पर नहीं उपलब्ध कराई गई। इस कारण शिक्षण सामग्री वितरण पर उपयोगिता प्रमाण पत्र नहीं जमा कराया जा सका। दरअसल बच्चों को सहायक स्टेशनरी सामग्री, पेन, पेंसिल, रबर, कटर व इंस्ट्रूमेंट बॉक्स अक्टूबर महीने के अंत तक उपलब्ध करा देना था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। जानकारी के मुताबिक सभी स्कूलों के विद्यालय प्रबंधन समिति के खाते में 15 अक्टूबर को ही राशि उपलब्ध करा दी गई थी। समग्र शिक्षा अभियान के डीपीओ सह डीईओ ने सभी बीईओ समेत बीपीओ के अलावा संबंधित स्कूल के प्रधानाध्यापक को इस संबंध में पत्र भेजकर जानकारी भी दी थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.